नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी मध्य प्रदेश NHM में ANM और स्टाफ नर्स की वैकेंसी का Notification वो आपका जारी हो चुका है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करने वाले हैं कि मध्य प्रदेश NHM ANM का आपका Selection Process क्या रहेगा, NHM MP ANM का आपका Exam Pattern क्या होगा, NHM MP ANM का आपका Syllabus क्या रहेगा, NHM MP ANM का आपकी जो Salary वो क्या होगी, NHM Madhya Pradesh ANM के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कब से शुरू हो रहे हैं, इसकी लास्ट डेट क्या होगी, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट में वो सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से हम क्लियर करने वाले हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट रह जाता है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके सारी जानकारी देख सकते हो। इसके अलावा आप नीचे दिए गए कमेंट में क्या कमेंट करके अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। आज की जानकारी किस चीज़ के बारे में है, NHM MP ANM भर्ती 2021 का Notification है वो अभी थोड़े दिन पहले किया जारी हुआ है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश ने महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी ANM के पद के लिए एक भर्ती अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना के अनुसार NHM MP में महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM की भर्ती के लिए कुल 2551 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार 1 जून 2021 से 22 जून 2021 तक आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से NHM MP में NHM MP ANM vacancy 2021 के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ हम MP NHM ANM online form 2021 के अन्य विवरण जैसे कि इसके लिए आयु सीमा क्या होगी, एप्लीकेशन प्रोसेस क्या रहेगा, MP NHM ANM के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, NHM MP ANM के लिए इंपॉर्टेंट डेट क्या है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या होगा, इसका Syllabus क्या होगा आदि के रूप में क्या विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं इसमें कि NHM MP ANM की जो वैकेंसी डिटेल है उसके बारे में। तो अगर बात करें पोस्ट का नाम आपका ANM है, टोटल 2551 पदों के लिए आपसे क्या है ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। इसके अलावा जो स्टाफ नर्स की भर्ती है इसी में, उसमें क्या है 2664 पदों के लिए क्या है आवेदन मांगे गए हैं। तो इस तरह से आपकी क्या है टोटल 5200 प्लस पदों के लिए क्या है भर्ती की जो सूचना वो जारी की गई है। बात करते हैं NHM MP ANM का जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो क्या होना चाहिए। तो इन रिक्तियों के लिए क्या है उम्मीदवार वो किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 12वीं पास और साथ में उसके पास क्या है ANM का डिप्लोमा किया होना चाहिए और वो क्या है रजिस्टर्ड ANM होना चाहिए, तो ही आप क्या है ये आवेदन कर सकते हो।
अब बात करते हैं इन पदों के लिए आपकी आयु सीमा क्या रहेगी, यानी एज लिमिट के बारे में अगर बात करें तो कम से कम आपकी आयु वो 21 वर्ष होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आपकी आयु वो 40 वर्ष हो सकती है। यानी अगर आपकी आयु 21 से 40 वर्ष के बीच है तो आप इसके लिए क्या अप्लाई करने के योग्य हो। इसके अलावा आपको जो सरकारी नियम के अनुसार आयु में छूट मिलती है वो छूट आपको यहाँ पे भी दी जाएगी। अगर आप वो छूट देखना चाहते हो कि कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी छूट मिलेगी तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके वो जानकारी देख सकते हो। चलिए बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, यानी NHM MP ANM online application की इंपॉर्टेंट डेट के बारे में अगर बात करें तो Madhya Pradesh NHM ANM online application form कब से स्टार्ट हो रहे हैं? 1 जून से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट क्या होगी आपकी, यानी मध्य प्रदेश NHM ANM की एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट के बारे में अगर बात करें तो 22 जून 2021 तक क्या आप फॉर्म भर सकते हो। इसके बाद के फॉर्म वो आपके रिजेक्ट कर दिए जाएंगे, यानी एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। तो इसलिए कि आपको जल्दी से जल्दी यानी 22 जून से पहले पहले आपको फॉर्म भर के सबमिट कर देना है। बात करते हैं जो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है मध्य प्रदेश NHM ANM का ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस की अगर बात करें, यानी एप्लीकेशन फीस के बारे में अगर बात करें तो किसी भी कैटेगरी के लिए कोई फीस नहीं, यानी आपका ये फ्री ऑफ कॉस्ट है वो भरा जाएगा। आपकी सिर्फ क्या है जो फॉर्म भरने की फीस है वो ही लगेगी, फॉर्म फीस आपकी बिल्कुल फ्री है। चलिए बात कर लेते हैं Madhya Pradesh NHM ANM selection process के बारे में। तो MP ANM selection process के बारे में अगर बात करें तो योग्य उम्मीदवारों का चयन है वो एक लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा, यानी आपका एक रिटन एग्जाम होगा जो आपका 100 नंबर का होगा और उसी के आधार पर क्या आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी और उसी के आधार पर क्या आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। तो आपको क्या करना है, मेरिट लिस्ट बनेगी उसके अकॉर्डिंग आपको अच्छे नंबरों से पास होना है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, टॉपिक वाइज के आपको स्टडी करनी है। जो आपका एग्जाम पैटर्न है उसके बारे में पहले चर्चा करते हैं, यानी Madhya Pradesh NHM ANM exam pattern 2021 के बारे में अगर बात करें तो इसमें कौन कौन से टॉपिक से कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो इसमें primary health care and national health programme के बारे में अगर बात करें तो 20 क्वेश्चन आएंगे 20 नंबर के। Mother and child health care के बारे में 40 क्वेश्चन आएंगे 40 नंबर के। Health information and education and communication के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 नंबर के। बेसिक मेडिकल केयर के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 नंबर के। तो इस तरह से आपका जो पेपर होगा वो 100 नंबर का पेपर होगा, 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो इन टॉपिक से आएंगे। तो इन टॉपिक को आपको अच्छी तरह से क्या है कवर कर लेना है ताकि जब भी आपका एग्जाम हो तो आप उसमें अच्छे नंबरों से पास हो सको। चलिए बात कर लेते हैं पेपर के बारे में, यानी MP NHM ANM का आपका जो पेपर होगा वो किस प्रकार का होगा।
तो लिखित परीक्षा आपकी 100 अंकों की होगी, प्रत्येक प्रश्न 1 अंक का होगा, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए आपके 0.25 यानी 1/4 की नेगेटिव मार्किंग होगी। स्क्रीनिंग टेस्ट को पूरा करने के लिए उम्मीदवारों को 2 घंटे का समय दिया जाएगा, यानी आपको 2 घंटे का समय दिया जाएगा। 100 अंकों का आपका पेपर होगा, नेगेटिव मार्किंग आपकी 0.25 यानी 1/4 नेगेटिव मार्किंग होगी। और ये आपको ध्यान रखना है, प्रत्येक प्रश्न 1 नंबर का होगा। सबसे बड़ी बात इसमें नेगेटिव मार्किंग है, तो आपको पेपर सोल्व करते समय ये बात ध्यान रखनी है कि अगर आप 100% श्योर होते हो तो ही वो क्वेश्चन करें, अदरवाइज वो क्वेश्चन ना करें, क्योंकि जब भी क्वेश्चन गलत हो जाएगा तो आप क्या कई उम्मीदवारों से पीछे चले जाओगे। तो इसलिए आपको क्या है, जो आपकी एक्यूरेसी है उस पर आपको ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं जो आपका Syllabus है MP NHM ANM का, उसके बारे में, यानी MP NHM ANM का Syllabus क्या रहेगा आपका। तो बेसिक मेडिकल केयर Syllabus के बारे में अगर बात करें तो इसमें आएंगे आपके रैपिड सीक्वेंस इंडक्शन से संबंधित question, basic and advance life support for adult and paediatric से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, aseptic technique, venous access, arterial blood gas collection, arterial cannulation, इसके अलावा central venous cannulation, ECG recording and interpretation से संबंधित क्वेश्चन, लंबर पंचर से संबंधित क्वेश्चन आ जाएंगे, ब्लड कल्चर कलेक्शन से संबंधित क्वेश्चन आ जाएंगे, इमरजेंसी मैनेजमेंट ऑफ प्नेमोथोरैक्स से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे। तो ये आपका क्या मैंने एक टॉपिक का बताया है। अगर आप बाकी के टॉपिक का Syllabus देखना चाहते हो तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा Syllabus का, आप उस पर क्लिक करके सारा Syllabus है वो डाउनलोड कर सकते हो। चलिए बात करते हैं जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, मेरिट लिस्ट तैयार हो जाएगी, तो आपकी Salary क्या रहेगी। तो Salary के बारे में अगर बात करें तो NHM Madhya Pradesh ANM की Salary आपकी होगी वो 12,000 रुपये प्रति माह के हिसाब से आपको Salary दी जाएगी, यानी इसमें बहुत अच्छी Salary है, टाइम टू टाइम आपका क्या इंक्रीमेंट भी होगा। तो ये तो थी आपकी एक छोटी जानकारी जिसमें हमने डिस्कस किया कि मध्य प्रदेश NHM में ANM की भर्ती का Notification आपका जारी हो चुका है, इसके एप्लीकेशन फॉर्म भी भरने शुरू हो चुके हैं। साथ में हमने डिस्कस किया कि NHM MP ANM की आपकी जो Salary वो क्या रहेगी, NHM MP ANM का आपका Selection Process क्या रहेगा, NHM MP ANM का आपका Exam Pattern क्या होगा, NHM MP ANM का Syllabus क्या होगा, इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, इसकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए आदि के बारे में क्या हमने विस्तृत रूप से चर्चा की है। आशा करता हूँ मैंने आपको जो जानकारी दी है वो आपको अच्छी लगी और समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में आपको एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना है, ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाली जाए आपके पास उसका Notification आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो जानकारी ज्वाइन कर सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।